Uttarkashi Silkyara tunnel rescue operation सफल। जी हां, सत्रह दिन के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन को पूरी तरीके से सफल किया जा चुका है। लगातार न्यूज़ नेशन पे आप अपडेट दिख रहे थे किस तरह से ऑपरेशन को चलाया जा रहा था। कई बार रेस्क्यू ऑपरेशन फेल होता है, लेकिन सत्रह दिन इकतालीस जिंदगियां और चार सौ घंटे से ज्यादा का समय और पूरा ऑपरेशन सफल। कई बार चुनौतियां आई, लेकिन उन चुनौतियों को पार कर लिया गया है। अब अपडेट क्या है? दरअसल इसी टनल के अंदर जो अंधेरे में आपको ये टनल दिखाई दे रही है, दरअसल यही टनल पिछले सत्रह दिनों से सत्रह रातों से सुर्खियां बनी हुई थी, जिसमें से इकतालीस जिंदगियों को बाहर अब निकाल लिया गया है। आ, लेकिन जो टनल के अंदर फंसे हुए मजदूर थे उन्होंने अपना हौसला नहीं हारे, वो किसी भी तरीके से मुश्किल से घबराए नहीं और लगातार लगातार वो अप, अपनी डिटेल्स जो थे वो देते रहे और हौसले का प्रचार करते रहे, बताते रहे कि हम बिल्कुल स्वस्थ हैं। तो कुल मिलाकर के अब ये रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट किया जा चुका है, लेकिन आगे क्या होगा सारी डिटेल आपको हम बताते हैं। पहले आप तस्वीरें देखिए, ये वो आ, गेट है, ये वो एंट्री गेट है जहां से बाकायदा यहां से ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा था। तमाम यहां पे जवान, पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान, इसके अलावा जो उत्तराखंड पुलिस के जवान और एनडीआरएफ एसडीआरएफ के जवान, तमाम जवान यहां पर जो थे ऑपरेशन का हिस्सा बने और यहां से इकतालीस जो मजदूर हैं उनको यहां से ले जाया गया है सनियाल सौंड के अस्पताल में, जहां पे बाकायदा वहां से जाकर के उनको अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पे चौबीस घंटे के ऑब्जर्वेशन पर उनको रखा जाएगा। अलग अलग प्रदेशों से ये मजदूर हैं जो कि इसी टनल के अंदर बीते सत्रह दिनों से फंसे हुए थे और फंसे कैसे थे ये भी आपको बता देते हैं। ग्यारह तारीख की रात कुछ इसी तरह की रात थी और उस रात को अचानक कहा जाता है जो ड्यूटी नॉर्मल ड्यूटी होती है उसके आधार पर बताया जाता है कि वो रात में ड्यूटी करने के लिए साढ़े आठ बजे के करीब वो जाते हैं, इसी टनल के अंदर पहुंचते हैं और जो पहले ड्यूटी कर रहे होते हैं उनको वापस भेजते हैं। और जब दूसरी ड्यूटी शुरू होती है उन लोगों की, उसके बाद बारह तारीख की पाँच बज के तीस मिनट पर अचानक एक हादसा होता है जिसकी वजह से तमाम मलबा जो है वो करीब तिरपन मीटर का मलबा गिर जाता है और वो तमाम इकतालीस जिंदगियां फंस जाती हैं। लेकिन अब सब निकल चुके हैं, पूरी तरीके से ऑपरेशन को सक्सेसफुल किया जा चुका है। उन तमाम इकतालीस मजदूरों को जो है ऑपरेशन को पूरा करने के बाद चार सौ घंटे के बाद जो है अब उनको सीधे अस्पताल में पहुंचाया जा चुका है, जहां पर उनको चौबीस घंटे के ऑब्जर्वेशन पर रखा जाएगा और उसके बाद उनके स्वस्थ होने, बाकी सारे स्वस्थ हैं, लेकिन स्वस्थ होने के पूरी कंडीशन के बाद जो है उनको अलग अलग प्रदेशों में जहां वो रहते हैं उनको घर पहुंचा दिया जाएगा।